दर्भंगा किसी भी देश या राज्य के विकास का सबसे बड़ा मापक शिक्षा है। पर उन्होंने देश और मिथिला के विकास के लिए दादा जी के द्वारा दिये गए योगदान को बताते हुई कहा कि सरकार को चाहिए कि उन्हें भारत रतन दे। वही महाराजा धिराज सर कामेश्वर सिंग की सुपोत्र कुमार कपिलेश्वर सिंग ने कहा कि आज हमारे दादा जी डॉक्तर सर कामेश्वर सिंग का 116. जयन्ती है हमारे दादा जी बहुत बड़े दानी थे ये बात सभी लोग जानते हैं कि उन्होंने मिथिला और डेश के लिए कितना दान दिया। उन्ही के जयनती के अफसर पर हम लोग मुख्चिकित्सा शिविर लगाये हुए हैं। वही उन्होंने कहा कि हमारे दादाजी डॉक्टर सर का मेश्वर सिंग का शिक्षा जगत सहित स सभी क्षेत्रों में उनका योगदान रहा है। हेंथ में DNCH और पूर होम को देख लिए शिक्षा जगत में बनारस हिंदू यूनिवसिटी के साथ ही इंडिया का पहले यूनिवसिटी कोलकाता यूनिवसिटी के निर्मान में महेश्वर सिंग ने दान किया। वही कुमार क पिलेश्वर सिंग ने कहा कि हमें तो लगता है कि इतिहास के पन्नों में कही हमारा परिवार का नाम घुम गया है। उसे हमें रिवाइप करना है। अगर हमारे दादाजी को भारत रतन मिलता है तो ये सभी लोगों के लिए गर्व की बात है। आप विश्व के किसी कोने म जाए चाहिए आप दिल्ली मुंबई या फिर आप अमेरिका जाएगा तो आप बोलिए गाना की हम दर्भंगा से बिलॉंग करते हैं दर्भंगा ने देश के लिए का बहुत बड़ा लोगदान दिया है उनका ये लोगदान बिहार और मिथिला के लिए गर्व की बात है इस सरबस्थी उन्होंने मितला और देस के लिए दान दिया तो उनी की जैनती में हम लोग ट्रिब्यूट के लिए हेल्थ कैम लगाए हुए हैं में फ्री हेल्थ कैम जिसमें फ्री हेल्थ चकाप और दावाईयां वितरंध होगी जो विगत वर्सों से होता आ रहा है उसी को हम लोग कंटिन्यू कर दें उनका योगदान है शिक्सा जगत में सभी जगत में कुछ भी आप ले लिजे हेल्थ में देखिए डीम सीच देखिए पूर होम देखिए यहीं क्या आप बनारस हिंदू इन्वस्टी हो तो हमारे परिवार ने तो हमिसा दान दिया है अब इंडिया का पहला इन्वस्टी कैलकाता उनिवस्ट्री महिस्वा सिंग जी ने किया तो भरदत तो मिलना ही चाहिए हमें लगता है जो कहीं वो इतियास के पन्नों में हमारा परिवार का जो है वो गुम गया तो उसको रिवाइब करना है जिसे सब को गौरफ की बात है जैसे आप कहीं दिली जाहिएगा फ्रांडबंगा की बात मिलना ही जाहिए जाओ हमें लगता है जो कि दो चैए बंढ जाहिए हमें अटारब कीयाया